गुड आफ्टरनून एवरीवन, कैसे हैं आप लोग? जल्दी से लाइव आ जाइए ताकि हम सेशन को स्टार्ट कर सके। जल्दी जल्दी लाइव आ जाएंगे सभी लोग। Jeetu Kushwaha ji, Gaurav, Vishnu, Darshan, PK official, killer boss, the Sameer Pratap, Gangwar, okay, Satish Kumar ji, good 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 afternoon everyone, good afternoon, नमस्ते, कैसे हैं भाई? उम्मीद तो यही रहती है हमेशा कि आप लोग अच्छे होंगे और अच्छे से अपनी पढ़ाई कर रहे होंगे। पीयूष प्रणाम, Zubair good afternoon, Vijay good morning. चलिए good afternoon, good morning, Radhe Radhe, प्रणाम। चलिए शुरू करते हैं अपनी क्लास के आज के फर्स्ट सेशन को। आपको मैं अपना इंट्रोडक्शन दे देती हूँ। मेरी फर्स्ट क्लास है आज डिफेंस के चैनल पर। आ, मेरा नाम है पारुल और इसमें मैं आपको GS Practice Set कराने वाली हूँ। जैसा कि आपको थंबनेल में भी दिख रहा होगा कि आपका फर्स्ट प्रैक्टिस सेट है और ये 12 बजे डेली अब आपको देखने के लिए यहाँ पे मिलेगा, ठीक है। तो भाई <clears throat> चलिए स्टार्ट करते हैं और आप लोगों को आंसर्स करने हैं। पहला क्वेश्चन है, वह सुल्तान जिसे उसकी उदारता के लिए लाख बख्श के नाम से भी जाना जाता है। जल्दी से बताइएगा इस क्वेश्चन का आंसर, ठीक है। चलो बताओ जल्दी से, आप लोगों को आंसर बताना है कि वह सुल्तान जिसे उसकी उदारता के लिए लाख बख्श के नाम से भी जाना जाता है, ये आपका क्वेश्चन है। आंसर आ रहा है कि मैम इस क्वेश्चन का आंसर ए होना चाहिए, कुछ बच्चे कह रहे हैं कि मैम सी होना चाहिए। चलिए देख लेते हैं, चलिए देख लेते हैं कि इस क्वेश्चन का आंसर अकॉर्डिंग टू you आपने कहा है कि मैम या तो होना चाहिए ए या फिर होना चाहिए सी। तो बेटा जी आंसर तो इसका होगा ए, कुतुबुद्दीन ऐबक। कुतुबुद्दीन ऐबक को लाख बख्श के नाम से जाना जाता है। लाख बख्श का मीनिंग क्या होता है, अर्थ क्या होता है? लाखों का दान देने वाला, लाखों का दान देने वाला, ठीक है, लाखों का दान देने वाला। उसके बाद जो ऐबक है इसके बारे में पूछा जाता है कि ये किस वंश का शासक था, किस वंश का शासक। तो आपको आंसर करना है कि मैम गुलाम वंश का शासक था। किस वंश का था बच्चा? गुलाम वंश का शासक, या कह सकते हैं कि गुलाम वंश का संस्थापक यही था। कब स्थापना की थी मैम इसने गुलाम वंश की? तो गुलाम वंश की स्थापना इसने की थी 1206 ईस्वी में। 1206 ईस्वी में ऐबक ने गुलाम वंश की स्थापना की थी। ये जो आपका कुतुबुद्दीन ऐबक था ये मोहम्मद गौरी का, मोहम्मद गौरी का गुलाम था, मोहम्मद गौरी का गुलाम था।
ठीक है, ये भी आपको ध्यान रखना है। जब हम क्वेश्चन को पढ़ेंगे तो हम उसको एक्सप्लेन करेंगे, ठीक है। हाँ जी, मैं हटके लिखती हूँ, मैं लिखने के बाद थोड़ी देर साइड में हट जाऊंगी ताकि अगर आपको लिखना है तो आप लिख सकते हैं, ठीक है। चलिए, फिर आपको ध्यान रखना है कि ये आपका मोहम्मद गौरी का गुलाम था। इसके अलावा इसने 1206 में इसकी स्थापना की थी। फिर एक क्वेश्चन पूछा जाएगा कि इसकी राजधानी कहाँ पर थी, तो राजधानी लाहौर में थी। कहाँ पर थी राजधानी? लाहौर में थी। एक एक पॉइंट्स मैं आपको बताती जाऊंगी। राजधानी कहाँ पर थी? राजधानी लाहौर में थी। उसके बाद अगर हम बात करते हैं और जैसे एक क्वेश्चन आता है कि कुतुब मीनार की नींव किसने रखी थी? कुतुब मीनार, ठीक है, कुतुब मीनार इसकी इसने क्या रखी थी? नींव रखी, इसने नींव रखी थी, ध्यान रखिएगा। लेकिन कुतुब मीनार का निर्माण कार्य पूरा किसने करवाया? निर्माण कार्य पूरा, ये क्वेश्चन आता है तब आंसर करना कि मैम इल्तुतमिश ने। किसने करवाया? इल्तुतमिश ने करवाया। फिर उसके बाद में इस कुतुब मीनार पे फिरोज शाह तुगलक, ध्यान से सुनिएगा, फिरोज शाह तुगलक, ठीक है, फिरोज शाह तुगलक के समय क्या हुआ? फिरोज शाह तुगलक के समय बिजली गिरने से कितनी मंजिल बनवाई थी ये भी लिख देना, चार मंजिल बनवाई थी इल्तुतमिश ने, ठीक है। बिजली गिर, फिरोज शाह तुगलक के समय बिजली गिरने के कारण, बिजली गिरने के कारण, बिजली गिरने के कारण, ठीक है, बिजली गिरने के कारण क्या हो गया? बिजली गिरने के कारण एक मंजिल नष्ट हो गई, एक मंजिल नष्ट हो गई, ठीक है, एक मंजिल नष्ट हो गई। फिर ये जो आपका तुगलक था इसने क्या किया? हो गई फिरोज शाह तुगलक ने, फिरोज शाह तुगलक ने इसमें, तुगलक ने इसमें दो मंजिल बनवाई, इसमें दो मंजिल बनवाई, दो मंजिल बनवाई। दो मंजिल कौन कौन सी? दो मंजिल बनवाई, जिसमें से मैम हम ये कह सकते हैं कि जो पहली मंजिल थी जो कि नष्ट हुई थी, मतलब चौथी मंजिल नष्ट हुई थी, इसके बाद इसने एक और इसमें बनवाई थी, तो टोटल कितनी मंजिल हो गई? पांच मंजिल। यानी कि आप कह सकते हो कि नींव रखी थी कुतुबुद्दीन ऐबक ने, लेकिन इसका निर्माण कार्य पूरा करवाया था इल्तुतमिश ने। और अगर हम बात करते हैं तो आप ये कह सकते हो कि फिरोज शाह तुगलक के समय में इस पे बिजली गिर गई थी, जिससे इसकी जो चौथी मंजिल थी वो नष्ट हो गई थी, ठीक है। उसके बाद आपका जो ये कुतुबुद्दीन ऐबक था, थोड़ा सा और बात कर लेते हैं कि जो ऐबक है, ठीक है, ऐबक, इसके निर्माण कार्य और क्या क्या थे? निर्माण कार्य जैसे इसने और क्या क्या बनवाया था, ये क्वेश्चन भी आ सकता है। तो इसका एक निर्माण कार्य में लिखना कुब्बत उल इस्लाम, कुब्बत उल इस्लाम जो मस्जिद थी, कुब्बत उल इस्लाम, ठीक है, ये जो मस्जिद थी इसका भी निर्माण इसी ने करवाया था। फिर उसके बाद में ढाई दिन का झोपड़ा, ढाई दिन का झोपड़ा ये भी आपकी एक मस्जिद थी। ढाई दिन का झोपड़ा ये भी आपकी एक मस्जिद है। और ये कहाँ पर है, क्वेश्चन पूछा गया है, तो ये अजमेर में है। और कुब्बत उल इस्लाम मस्जिद कहाँ पर है? कुब्बत उल इस्लाम मस्जिद कहाँ पर है? तो देखो कुब्बत उल इस्लाम का निर्माण इसने करवाया था, ढाई दिन का झोपड़ा इसने बनवाया था, जिसमें से ढाई दिन का झोपड़ा अजमेर में है। कुब्बत उल इस्लाम जो मस्जिद है वो आपकी दिल्ली में है। ठीक है, उसके बाद अगर हम ऐबक के बारे में बात करते हैं तो इसका एक सेना नायक था, सेना नायक जिसका नाम था बख्तियार खिलजी, जिसका नाम था बख्तियार खिलजी। इसके बारे में क्वेश्चन आता है, बता देती हूँ। बख्तियार खिलजी ने नालंदा विश्वविद्यालय, नालंदा विश्वविद्यालय को ध्वस्त किया था। नालंदा विश्वविद्यालय, नालंदा विश्वविद्यालय, ठीक है, नालंदा विश्वविद्यालय इसको ध्वस्त कर दिया था, या कह सकते हैं कि नष्ट कर दिया था। ठीक है, ये क्वेश्चन पूछा जाता है कि बख्तियार खिलजी किसका सेनापति था और इसने जो है आ, क्या कहते हैं, कौन से विश्वविद्यालय को नष्ट किया था? नालंदा विश्वविद्यालय। अब आपको कमेंट बॉक्स में क्या बताना है, आपको मुझे बताना है कि नालंदा विश्वविद्यालय की स्थापना किसने की थी। जल्दी से मुझे कमेंट बॉक्स में आंसर चाहिए ताकि आप लोग को भी एक्टिवनेस फील हो कि हम क्लास में एक्टिव हैं। तो बताइए कि नालंदा विश्वविद्यालय की स्थापना किसने की थी। फिर मैं आपको ये बताऊंगी कि इसके बाद मैं आपको बताऊंगी कि इसकी डेथ कैसे हुई थी। कुब्बतुल कुमार गुप्त प्रथम ने। वेरी गुड, क्या आंसर आ रहा है? गुप्त वंश का शासक था कुमार गुप्त, जिसने आपके कुमार गुप्त प्रथम, जिन्होंने नालंदा विश्वविद्यालय की स्थापना कराई थी और इसको ध्वस्त करने वाला जो व्यक्ति था उसका नाम था बख्तियार खिलजी। ठीक है, आगे देखिएगा, आप थोड़ी सी और बात करेंगे, फिर आप पूछ, आपको मुझसे क्वेश्चन पूछना चाहिए कि ये जो ऐबक था इसकी मृत्यु कब हुई थी मैम? तो मृत्यु हुई थी 1210 ईस्वी में। क्वेश्चन पूछा जाता है कि कारण क्या था, तो आपने गेम सुना होगा चौगान खेलते समय, चौगान खेलते समय कुतुबुद्दीन ऐबक की मृत्यु हो गई थी। चौगान खेलते समय कुतुबुद्दीन ऐबक की मृत्यु हो गई थी। और फिर आपका क्वेश्चन आएगा कि इसको कहाँ दफनाया गया, तो दफनाया गया था लाहौर में। कहाँ पर दफनाया गया? लाहौर में।
ये आपके पूरे क्वेश्चन का एक्सप्लेनेशन था। क्लास अगर अच्छी लग रही हो तो मैं आपसे थोड़ा सा रिस्पॉन्स लेना चाहूँगी, क्योंकि आज मेरी चैनल पे फर्स्ट क्लास है, तो एक बार आप थम्स अप कर दीजिए अगर क्लास आपको अच्छी लग रही है, ठीक है। तो मैं अब चलती हूँ नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ कि नेक्स्ट क्वेश्चन आपका क्या है। धौलाधर एवं पीर पंजाल, धौलाधर एवं पीर पंजाल श्रृंखलाएं स्थित हैं। Thank you so much for your response everyone, thank you, thank you, thank you. चलिए ठीक है, चलिए बताइए इस क्वेश्चन का आंसर। धौलाधर एवं पीर पंजाल श्रृंखलाएं स्थित है, ये दोनों श्रृंखलाएं आपकी कहाँ पर हैं? क्या ये ट्रांस हिमालय में है, क्या ये लघु हिमालय में है, या ये महान हिमालय में है, या फिर ये शिवालिक में है? बच्चे कह रहे हैं ट्रांस हिमालय, कुछ बच्चे कह रहे हैं मैम महान हिमालय, कुछ बच्चे कह रहे हैं कि मैम शिवालिक, मतलब कि यहाँ पर आपको कंफ्यूजन है। ये आपका लघु हिमालय, जिसको आप कई बार ये भी कह देते हैं, जिसको आप कह देते हैं मध्य हिमालय। मध्य हिमालय या लघु हिमालय में आपकी धौलाधर और पीर पंजाल श्रेणियां पाई जाती हैं। अगर मैं बात करती हूँ, देखो मैं ना प्लेन स्लाइड पे लिख देती हूँ ताकि आपकी चीजें आपको ध्यान रहे। अगर हम बात करते हैं मध्य हिमालय की, तो ध्यान से सुनना, मध्य हिमालय इसमें आपकी कौन कौन पाई जाती है? एक तो मैम यहाँ पर पीर पंजाल श्रेणी, पीर पंजाल श्रेणी यहीं पर है। उसके अलावा मैम धौलाधर श्रेणी वो भी यहीं पर है, धौलाधर श्रेणी। आपको ये भी ध्यान रखना है कि पीर पंजाल मध्य हिमालय की सबसे, कह सकते हैं कि सबसे लंबी श्रेणी है, मध्य हिमालय की सबसे लंबी श्रेणी, ये भी ध्यान रखिएगा। उसके अलावा अगर हम बात करते हैं तो आपका ये जो है, ये जो लिखा हुआ है धौलाधर श्रेणी, इसमें आपको दो घाटियां देखने के लिए मिलती हैं, जिसमें से एक को आप कहते हैं कांगड़ा और कुल्लू घाटी, कांगड़ा और कुल्लू घाटी, ये दोनों भी यहीं पर हैं, कांगड़ा और कुल्लू घाटी, ठीक है, ये भी यहीं पर हैं। उसके अलावा यहाँ पे आपका मसूरी आपको देखने के लिए मिल जाएगा। उसके बाद आपकी महाभारत श्रेणी वो भी आपको यहीं पर देखने के लिए मिल जाएगी, ठीक है, महाभारत श्रेणी। उसके बाद आपके इस मध्य हिमालय में ढाल पर, ढाल पर घासों के मैदान मिलते हैं, ढाल पर घासों के मैदान। और क्वेश्चन पूछा जाता है कि इनको क्या कहा जाता है, तो इनको मर्ग कहा जाता है। क्या कहा जाता है? तो मैम इनको मर्ग कहा जाता है। इसका एग्जाम्पल आप ले सकते हैं, गुलमर्ग हो गया और सोनमर्ग हो गया, गुलमर्ग और सोनमर्ग। बेटा PDF आपको मिल जाएगी, आपको टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। तभी तो मैं प्लेन स्लाइड पे लिख रही हूँ क्योंकि ये PDF आप ही के पास जाएगी।
ठीक है, उसके बाद आपको ये सारी चीजें कहाँ देखने के लिए मिली हैं? मध्य हिमालय में। आप थोड़ी सी एक मिनट रुक जाओ, अब हम थोड़ी सी बात कर लेते हैं, इसको उधर कर देती हूँ मैं, ठीक है। थोड़ी सी हम बात कर लेते हैं आपके महान हिमालय की, कि महान हिमालय में क्या-क्या मिलता है। महान हिमालय, इसमें क्या-क्या पाया जाता है। तो महान हिमालय की अगर हम बात करते हैं तो इसमें आपको ध्यान रखना है, एक तो माउंट एवरेस्ट, ठीक है, माउंट एवरेस्ट आपको यहीं मिलेगा। कंचनजंगा यहीं पे आपको मिलेगी। नंदा देवी ये भी आपको यहीं मिलेगा। ये सब पर्वत हैं। अन्नपूर्णा ये भी आपको यहीं मिलेगा, ठीक है, अन्नपूर्णा ये भी यहीं मिलेगा। उसके अलावा मकालू, मकालू पर्वत, नंगा पर्वत ये भी आपको यहीं पे मिलेगा, ठीक है। माउंट एवरेस्ट, कंचनजंगा, नंदा देवी, मकालू पर्वत, नंगा पर्वत, अन्नपूर्णा और आपका नामचा बरवा, नामचा बरवा पर्वत, जिससे आपकी ब्रह्मपुत्र नदी भारत में प्रवेश करती है, नामचा बरवा पर्वत। और एक आपको ध्यान रखना है केदारनाथ। ये सब आपको कहाँ पे मिलेंगे? ये सारे के सारे आपको देखने के लिए मिलेंगे महान हिमालय में, ठीक है, महान हिमालय में। फिर अगर मैं क्वेश्चन की तरफ जाऊंगी तो एक है इसमें ट्रांस हिमालय, इसमें कौन सी श्रेणी देखने के लिए मिलेगी? कराकोरम श्रेणी आपको यही देखने के लिए मिल जाएगी। तो ट्रांस हिमालय में कौन सी श्रेणी पाई जाएगी? कराकोरम श्रेणी। और एक पर्वत राकापोशी, राकापोशी पर्वत ये भी आपको यही देखने के लिए मिलेगा। तो इस तरह के क्वेश्चंस आपके बन सकते हैं, है ना, ये आपको ध्यान रखना है। तो ये चीजें आप ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट अगर हम बात करते हैं तो आगे देख लेते हैं हम, संघ राज्य क्षेत्र पुदुचेरी की सीमा किसके साथ नहीं लगती है? जैसे पुदुचेरी के कई पार्ट्स होते हैं, जैसे अगर हम बात करें तो पांडिचेरी कहते हैं, माहे, यनम, कराईकल, कराईकल और आपका पुदुचेरी। ये कहाँ पर है? अगर आपको लोकेशन पता है तो आप इस क्वेश्चन का आंसर सही कर देंगे। माहे, यनम, आपका कराईकल और पुदुचेरी, ठीक है। जल्दी जल्दी बताइए इस क्वेश्चन का आंसर। बच्चे कह रहे हैं मैम सी होगा, तो बेटा जी आपको मैं बता दूं कि जो यनम है वो आपका आंध्र प्रदेश में ही है, जो कि इसी का पार्ट है। माहे की अगर हम बात करते हैं तो ये केरल में है, और इन दोनों की अगर हम बात करते हैं तो ये तमिलनाडु में है। तो कौन सा आपको नहीं दिख रहा? कर्नाटक मैम हमें इसमें नहीं दिख रहा है। पुदुचेरी क्या है? पुदुचेरी जो है वो आपका संघ शासित प्रदेश है, संघ शासित प्रदेश है, ठीक है। उसके बाद अगर हम बात करते हैं तो पुदुचेरी जो है ये भारत का एक संघ शासित प्रदेश है और पुदुचेरी की अपनी विधानसभा है, अपनी विधानसभा जिसको आप कहते हैं लेजिस्लेटिव असेंबली। इसकी अपनी विधानसभा है जिसको हम कहते हैं लेजिस्लेटिव असेंबली।
अब आपका एक क्वेश्चन और बनता है कि कितने संघ शासित प्रदेशों में, कितने संघ शासित प्रदेशों में विधानसभाएं हैं? तो एक आपका दिल्ली हो गया, दूसरा आपका पुदुचेरी हो गया और बेटा जी तीसरा जम्मू कश्मीर हो गया। ये तीन आपके ऐसे केंद्र शासित प्रदेश हैं जिनकी अपनी विधानसभाएं हैं। फिर मैम हमारे पास कितने टोटल संघ शासित प्रदेश या टोटल यूनियन टेरिटरीज कितने हैं? तो लिख दीजिएगा कि वर्तमान में आठ केंद्र शासित प्रदेश हैं, आठ संघ शासित प्रदेश है। बिल्कुल सही आंसर कर रहे हैं आप लोग कि टोटल आठ हैं, लेकिन विधानसभाएं कितने में हैं? केवल तीन में हैं। तीन में आपकी लेजिस्लेटिव असेंबलीज हैं। और ये आपका आंसर है क्वेश्चन का ए, यानी कि कर्नाटक में इसका कोई भी पार्ट नहीं है। ठीक है, नेक्स्ट देखिए, संगीत के दिग्गज पंडित रविशंकर संगीत की निम्नलिखित में से किस शैली के लिए प्रसिद्ध हैं? संगीत की किस शैली के लिए प्रसिद्ध हैं? क्या ये हिंदुस्तानी शास्त्रीय वादन के लिए प्रसिद्ध हैं, हिंदुस्तानी शास्त्रीय गायन के लिए प्रसिद्ध हैं, कर्नाटक शास्त्रीय गायन के लिए या कर्नाटक शास्त्रीय वादन के लिए? चलो बताओ। ओके ओके ओके, चलिए बताइए आगे से। ओके, ए ए ए, चलिए हम सब जीतेंगे। अगली क्लास में मैं मैप ले ले, ले लूंगी, फिर आपको बता दूंगी। ठीक है, अभी आज ऐसी चला लो, अभी मैप अवेलेबल नहीं है। ओके, ए आंसर आ रहा है इस क्वेश्चन का ए ए ए, तो बिल्कुल सही है, हिंदुस्तानी शास्त्रीय वादन। और इसमें भी किसके, तो सितार, किसका वादन करते हैं ये? सितार का। अगर हम बात करेंगे हिंदुस्तानी शास्त्रीय गायन तो इसमें किनका नाम आएगा? तो आप इसमें नाम याद रखेंगे पंडित भीमसेन जोशी, पंडित भीमसेन जोशी। ठीक है, पंडित भीमसेन होगा ये, भीमसेन जोशी। ठीक है, पंडित भीमसेन जोश जो सॉरी जोशी। उसके बाद हिंदुस्तान कर्नाटक शास्त्रीय गायन में जो नाम आएगा वो आएगा डॉक्टर एम एस सुब्बालक्ष्मी। किसका नाम आएगा? यहाँ लिख देती हूं मैं, एम एस सुब्बालक्ष्मी। ठीक है, एम एस सुब्बालक्ष्मी ये आपकी पहली संगीतकार, पहली संगीतकार जिनको भारत रत्न मिला, पहली संगीतकार थी जिनको भारत रत्न मिला था। आपको मुझे बताना है कि इनको भारत रत्न कब मिला था। मैंने बोला एम एस सुब्बालक्ष्मी जो हैं ये आपकी जो है क्या कहते हैं कर्नाटक शास्त्रीय गायन से संबंधित हैं। ये पहली संगीतकार थी जिन्होंने भारत रत्न प्राप्त किया था। आपको बताना है कि कब किया था। अजय कह रहे हैं 1997, नहीं अजय, आंसर होगा 1998 में मिला था।
उसके बाद एक चीज और ध्यान रखना कि ये हिंदुस्तानी शास्त्रीय गायन जो है ये आपका नॉर्थ इंडिया का म्यूजिक है, नॉर्थ इंडिया का म्यूजिक, या आप कह सकते हो कि उत्तर भारत का संगीत है, ठीक है। और ये जो आपका कर्नाटक है ये आपका साउथ इंडिया का म्यूजिक है, साउथ इंडिया का म्यूजिक यानी कि दक्षिण भारत का जो है म्यूजिक है, ठीक है, ये आपको ध्यान रखना है। उसके बाद पंडित भीमसेन जोशी को कब मिला है भारत रत्न? तो इनको भारत रत्न मिला था, इनको मिला है भारत रत्न 2008 में, 2008 में। अब इस क्वेश्चन का जो मेन पॉइंट था वो कौन थे? पंडित रविशंकर। किससे संबंधित थे? तो मैम सितार से। एक मिनट बेटा, मैं ऐसा करती हूँ कि एक प्लेन स्लाइड ऐड करती हूँ और इनके बारे में हम बात करते हैं। देखो पंडित रविशंकर, पंडित रविशंकर की अगर मैं बात करती हूँ तो इनको पांच बार, कितनी बार? पांच बार ग्रेमी पुरस्कार मिल चुका है, पांच बार ग्रेमी पुरस्कार इनको मिल चुका है, ठीक है। अब इसमें कहेंगे कि पहली बार, पहली बार कब मिला था? तो पहली बार मिला था 1967 में। 1967 में ही इनको पद्म भूषण, क्या मिला था? पद्म भूषण इनको मिला था। 1967 में पहला ग्रेमी पुरस्कार मिला था और 1967 में ही पहला पद्म भूषण, फिर 1981 में ही इनको पद्म विभूषण, कौन सा मिला था? पद्म विभूषण, ये भी इनको मिल चुका है। 1999 में इनको भारत रत्न से सम्मानित किया गया था। ये तीनों चीजें आपको ध्यान रखनी है कि ग्रेमी पुरस्कार कब मिला, पद्म भूषण कब मिला, पद्म विभूषण कब मिला, कौन सा नहीं मिला है, कौन सा नहीं मिला है, तो एक होता है पद्मश्री, ये इनको नहीं मिला है, पद्मश्री इनको नहीं मिला है, पद्म भूषण, पद्म विभूषण, भारत रत्न। और एक और चीज पूछी जाती है कि इनका घराना पूछा जाता है कि ये किस घराने से संबंधित हैं, तो मैम ये बनारस घराने से संबंधित हैं। और 1962 में इन्हें संगीत नाटक अकादमी, संगीत नाटक अकादमी पुरस्कार, संगीत नाटक अकादमी पुरस्कार ये भी इनको मिल चुका है पुरस्कार, ठीक है। ये कब मिला है? तो मैम 1962 में इनको मिला था। ये पूरा पंडित रविशंकर के बारे में आपको डिटेल मैंने बताई है। बिल्कुल बनारस घराना सही आंसर किया है जिन लोगों ने भी किया है। चलो अब हम बात करते हैं अगला क्वेश्चन। वर्मी भारत के किस पड़ोसी देश की राजभाषा है? वर्मी भारत के किस पड़ोसी देश की राजभाषा है? जल्दी से बताइए इस क्वेश्चन का आंसर, ठीक है, जल्दी से बताइए इस क्वेश्चन का आंसर।
ओके, डी डी अजय कह रहे हैं, माय मॉम डैड कह रहे हैं, अमोल कह रहे हैं, पीयूष कह रहे हैं, सुरेंद्र कह रहे हैं। बिल्कुल कुछ बच्चों ने जिन्होंने बी आंसर किया है गलत है। म्यांमार, म्यांमार, अब ध्यान से सुनना, म्यांमार का पुराना नाम, पुराना नाम क्या हुआ करता था? पुराना नाम था मैम वर्मा। क्या नाम था? वर्मा। ये जो वर्मा है ये नाइन भारत शासन अधिनियम, भारत शासन अधिनियम 1935, भारत शासन अधिनियम 1935 के द्वारा भारत से, द्वारा भारत से अलग किया गया, द्वारा भारत से अलग किया गया, ठीक है, अलग किया गया, ठीक है, ध्यान रखिएगा, ठीक है। और फिर हम कह सकते हैं कि ये जो म्यांमार है इसका गठन कब हुआ था? तो 1937 में, ठीक है, 1937 में 1935 के अधिनियम के द्वारा वर्मा भारत से अलग कर दिया गया था। ये क्वेश्चन पूछा जाता है। आपको कमेंट बॉक्स में बताना है कि म्यांमार की राजधानी क्या है। म्यांमार की राजधानी आपको बतानी है, ये आप ध्यान रखिएगा। 19 नई राजधानी बतानी है, पुरानी राजधानी नहीं बतानी है। उसके बाद आपको बताना है कि अफगानिस्तान जो है यहाँ पे कौन सी भाषा बोली जाती है, तो एक है दारा और एक है पोश्ती, ठीक है, ये दोनों यहाँ की भाषाएं हैं। फिर है चाइना, चाइना में कौन सी भाषा? मंदारिन बोली जाती है। और ये विश्व में, विश्व में, विश्व में सबसे ज़्यादा, विश्व में सबसे ज़्यादा, सबसे ज़्यादा बोले जाने वाली भाषा, सबसे ज़्यादा बोले जाने वाली भाषा कौन सी है? तो मंदारिन है। आपको बताना है म्यांमार की राजधानी क्या है? नेपिडो, वेरी गुड, क्या है? नेपिडो यहाँ पर आपके म्यांमार की राजधानी है, बिल्कुल सही है नेपिडो, ठीक है, ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है। चलो आगे सुनो, यहाँ पर आगे देखो। उसके बाद अगर हम बात करते हैं तो आगे की चीजें भी आप लोग सुन लीजिए। जैसे अगर मैं मालदीव की बात करती हूँ तो मालदीव में कौन सी भाषा बोली जाती है? दिवेही। मालदीव में कौन सी बोली जाती है? दिवेही। आपको बताना है केन्या में कौन सी बोली जाती है, इजराइल में कौन सी बोली जाती है। चलो केन्या में बताओ, तो केन्या में बताओ जल्दी, केन्या में कौन सी भाषा? स्वाहिली। कौन सी भाषा? स्वाहिली। इजराइल में कौन सी बोली जाती है? जल्दी बताइए, इजराइल में कौन सी बोली जाती है? इजराइल में बोले जाने वाली भाषा कौन सी है? तो मैम हिब्रू है, ठीक है, हिब्रू है। आपको बताना है इंडोनेशिया में कौन सी भाषा बोली जाती है? इंडोनेशिया, ठीक है, आपको बताना है इंडोनेशिया के बाद में आपको बताना है ब्रुनेई, ब्रुनेई में कौन सी भाषा बोली जाती है? तो दोनों जगह मैम मलय बोली जाती है। कौन सी भाषा? मलय बोली जाती है।
कहने का मेरा तात्पर्य ये है कि आपको अगर कोई भी चीज़ आ रही है तो फिर आसपास जो भी है उन सब की आप देख लीजिए भाषा। अब लास्ट आपको बताना है कि तजाकिस्तान में कौन सी भाषा बोली जाती है, ये आपको ही बताना है। इसका आंसर मैं वेट कर रही हूँ, कौन पहले देता है बताइए। तजाकिस्तान में कौन सी भाषा बोली जाती है? तजाकिस्तान में कौन सी भाषा बोली जाती है बताइए बेटा। तजाकिस्तान में बोले जाने वाली भाषा कौन सी है बताइए। तजाकिस्तान में कौन सी भाषा बोली जाती है? कोई आंसर नहीं करेगा क्या? ऐसा मत कीजिए। <laughs> उर्दू नहीं होगा आंसर विकास, इंग्लिश भी नहीं है, उर्दू भी नहीं है, ठीक है। एक बच्चे कह रहे हैं मुझे नहीं पता है, तो ये है आपकी कह सकते हैं तजीका, तजीकी, तजीकी करके एक भाषा है तजीकी, तो ये यहाँ पर बोली जाती है, ठीक है। चलो आगे चलते हैं और देखते हैं कि नेक्स्ट आपका क्या क्वेश्चन है। राइजोबियम एक प्रकार का डैश है, राइजोबियम एक प्रकार का डैश है। राइजोबियम करता क्या है? तो ये आप इसका जो कार्य होता है वो होता है मृदा में नाइट्रोजन की पूर्ति, मृदा में नाइट्रोजन की पूर्ति करना इसका कार्य होता है, नाइट्रोजन की पूर्ति, ठीक है। ये आपको ध्यान रखना है कि राइजोबियम एक प्रकार का क्या है कि मैम ये हमें बताना है तो क्या है। कुछ बच्चों ने बी आंसर किया है, जैसे अजय ने किया है, सिर्फ मुझे उन्हीं का बी दिख रहा है, फिर कपिल का दिख रहा है। ये सहजीवी जीवाणु है, ठीक है। सिम ये आपका सहजीवी जीवाणु है जिसका कार्य मृदा में नाइट्रोजन की पूर्ति करना होता है, नाइट्रोजन की पूर्ति करता है। ये जो राइजोबियम है ये किसमें पाया जाता है? तो लेंग्यू, लेंग्यूमिनस कुल के, लेंग्यूमिनस कुल के जो पौधे होते हैं, लेंग्यूमिनस कुल के जो पौधे होते हैं, जैसे एग्जाम्पल ले सकते हैं फलीदार, फलीदार, फलीदार मतलब फलीदार पत्तों वाले जो पौधे होते हैं, फली फलीदार पौधों के, फलीदार पौधों की जड़ों के अंदर, फलीदार पौधों की जड़ों के अंदर, ये आपको ध्यान रखना है, ये आपका पाया जाता है, ठीक है। फलीदार पौधों के जड़ों के अंदर इसको देखने को, ये हमें देखने के लिए मिलता है। मृदा में नाइट्रोजन की पूर्ति करता है। आप ये भी कह सकते हैं कि दलहनी फसलों में ये मिलता है, दलहनी फसल जैसे मटर हो गई, मूंग हो गई, तो उनमें भी ये मिलता है, ठीक है। तो ये आपका सहजीवी जीवाणु होता है, मिट्टी में नाइट्रोजन की पूर्ति करने के लिए इसकी जरूरत पड़ती है। आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। हाल ही में प्रधानमंत्री मोदी ने कहा केंद्रीय जनजाति विश्वविद्यालय स्थापित करने की घोषणा की है? बताइए जल्दी से।
हाँ ताजिक है, ताजिक, ठीक है। मैंने कुछ, एक मिनट, एक मिनट में चेक कर, अच्छा ओके, ताजिक ही कर दिया मैंने, ताजिक। यहाँ पे ई की मात्रा नहीं आएगी, मैं इसको हटा देती हूँ, ताजिक, एक मिनट लिख ही देती हूँ, ताजिक, ठीक है, ये आप ठीक कर लीजिएगा। चलो आगे देखते हैं हम यहाँ पर। हाँ आपको आंसर बताना था, बच्चे कह रहे हैं मैम सी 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 तेलंगाना, बिल्कुल सही है। क्या आंसर होगा इसका? तेलंगाना। अब तेलंगाना की जब यहाँ पे बात आई है तो एक और चीज सुन लो, तेलंगाना में ही रामागुंडम, रामागुंडम एनटीपीसी परियोजना, एनटीपीसी परियोजना लॉन्च की गई है, परियोजना लॉन्च। तेलंगाना में ही आपकी एक योजना और लॉन्च की गई है विद्यार्थियों के लिए, विद्यार्थियों के लिए, विद्यार्थियों के लिए सीएम, विद्यार्थियों के लिए सीएम नाश्ता, सीएम नाश्ता योजना लॉन्च की गई है, सीएम नाश्ता लॉन्च योजना लॉन्च की गई है, ठीक है। उसके अलावा तेलंगाना जो है ये आंध्र प्रदेश से, आंध्र प्रदेश से अलग होकर या आंध्र प्रदेश से पृथक हो, पृथक करके इसका गठन किया गया, आंध्र प्रदेश से पृथक करके गठन। आपको मुझे बताना है कि आंध्र प्रदेश का गठन कब हुआ, आंध्र प्रदेश का गठन कब हुआ। आंध्र प्रदेश भाषा आधारित, भाषा आधारित प्रथम राज्य है, भाषा आधारित प्रथम राज्य है। और आपके तेलंगाना की अगर हम बात करते हैं तो तेलंगाना 2 जून 2014 को इसका गठन आंध्र प्रदेश से अलग होकर हुआ है। वेरी गुड। आंध्र प्रदेश का गठन 1953 में आपका किया गया था और ये भाषा के आधार पर गठित होने वाला प्रथम राज्य था। ये क्वेश्चन भी एग्जाम में पूछा जाता है, ये क्वेश्चन भी एग्जाम में आपके आता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। जी के मान की खोज, ध्यान रखना स्मॉल जी नहीं है, कैपिटल जी है। ग्रेविटेशनल, इसको बोलते हैं ग्रेविटेशनल कांस्टेंट, ग्रेविटेशनल कांस्टेंट, ठीक है, ग्रेविटेशनल कांस्टेंट, ग्रेविटेशनल कांस्टेंट, ये आपसे क्वेश्चन पूछा गया है कांस्टेंट, इसका आपको बताना है कि खोज किसने की थी। आंसर आ रहा है सी, आंसर आ रहा है बी। चलो इसका आंसर होगा A, Henry Cavendish. Henry Cavendish ने कैपिटल जी ग्रेविटेशनल कांस्टेंट की खोज की थी और ये कब की थी तो 1798 में की थी। और इसकी जो वैल्यू इन्होंने बताई थी, वैल्यू वो बताई थी इन्होंने 6.67 इंटू दस की घात माइनस ग्यारह। क्या बताई थी? 6.67 इंटू दस की घात माइनस ग्यारह इन्होंने इसकी वैल्यू बताई थी, ठीक है जी। विशाल कुशवाहा जी, चलिए आगे चलते हैं और देखते हैं कि नेक्स्ट आपका क्या है। मौर्य वंश का अंतिम सम्राट कौन था? चलो नेक्स्ट क्वेश्चन है, मौर्य वंश का अंतिम सम्राट कौन था? गौरव कह रहे हैं कि मैम जल, अच्छा ओके, डी आंसर आ रहा है बृहद्रथ। दीपेन कह रहे हैं, अजय कह रहे हैं डी, रामकृष्ण पवार कह रहे हैं सी। चलो डी और सी, तो देखो सी तो नहीं है, डी सही आंसर किया है बृहद्रथ। ये जो बृहद्रथ था इसकी हत्या किसने की? इसकी हत्या की थी पुष्यमित्र शुंग ने, पुष्यमित्र शुंग। और इसने क्या किया? इसकी हत्या करके शुंग वंश की स्थापना, शुंग वंश की स्थापना, शुंग वंश का संस्थापक था, शुंग वंश की स्थापना, या कह सकते हैं कि शुंग वंश का संस्थापक था पुष्यमित्र शुंग, शुंग वंश की स्थापना। इसने किसको मारा था? अंतिम मौर्य सम्राट बृहद्रथ की हत्या की थी। अब क्वेश्चन में क्या है? मौर्य वंश, तो थोड़ा सा इसके बारे में जिक्र कर लेते हैं। अगर मैं मौर्य वंश की बात करती हूं तो मौर्य वंश का जो संस्थापक है, संस्थापक उनका नाम है चंद्रगुप्त मौर्य। क्या नाम है इनका? चंद्रगुप्त मौर्य। चंद्रगुप्त मौर्य ने घनानंद, घनानंद नंद वंश का अंतिम शासक, नंद वंश का अंतिम शासक, नंद वंश का अंतिम शासक कौन था? घनानंद। और इसकी कर दी थी इन्होंने हत्या। किसने की थी हत्या? चंद्रगुप्त मौर्य ने। तो चंद्रगुप्त मौर्य ने नंद वंश के अंतिम शासक घनानंद की हत्या करके मौर्य वंश की स्थापना की थी। ठीक है, चंद्रगुप्त मौर्य। और इसमें इनका साथ, इसमें इनका साथ, इसमें इनका साथ किसने दिया था? तो आप कहेंगे चाणक्य ने। चाणक्य कह लो या फिर कौटिल्य कह लो, ठीक है। और ये इनके गुरु भी थे। और इनकी चाणक्य की बुक का नाम था अर्थशास्त्र। क्या नाम था इनकी बुक का? अर्थशास्त्र इनकी बुक का नाम था। एक मिनट, ठीक है, तो अर्थशास्त्र इनकी बुक का नाम था, ठीक, ध्यान रखिएगा। उसके बाद अगर हम बात करते हैं आगे, तो ये जो आपके, एक मिनट, जो आपके ये चंद्रगुप्त मौर्य थे, इन्होंने अपना अंतिम समय, अंतिम समय श्रवण बेलगोला, श्रवण बेलगोला, श्रवण बेलगोला, जिसको हम कहते हैं कर्नाटक में है, श्रवण बेलगोला कर्नाटक में बिताया था, ठीक है, बिताया। आगे सुनिएगा, ठीक, इन्होंने अपने प्राण, इन्होंने अपने प्राण, इन्होंने अपने प्राण संलेखना विधि, संलेखना विधि से त्याग दिए, संलेखना विधि से त्याग दिए, ठीक है। ये जो संलेखना विधि है, ये जो संलेखना विधि है, ये भाई आपकी जैन धर्म से संबंधित है, जैन धर्म। इसमें क्या होता है कि जब व्यक्ति को लगने लगता है कि वो मरने वाला है तो वो खाना पीना छोड़ देता है, ठीक है, खाना पीना छोड़ देता है। तो इन्होंने भी ऐसा ही किया था। अब क्योंकि ये जैन धर्म से क्या हुए, ये जैन धर्म से संबंधित थे, जैन धर्म से संबंधित। फिर क्वेश्चन आएगा कि जैन धर्म की शिक्षा किसने दी थी, जल्दी बताइए, जैन धर्म की शिक्षा इनको किसने दी थी, आपसे क्वेश्चन है। जैन धर्म की जो शिक्षा है वो चंद्रगुप्त मौर्य को किसने दी थी, ठीक है। उसके बाद अगर हम बात करते हैं और थोड़ा सा देख लो चंद्रगुप्त मौर्य, मैं यहां लिख रही हूं तब तक आंसर करो। चंद्रगुप्त मौर्य ने सेल्यूकस निकेटर को हराया, सेल्यूकस निकेटर को 305 ईसा पूर्व, सेल्यूकस निकेटर को 305 ईसा पूर्व, ठीक है, ईसा पूर्व हराया। और फिर ये जो सेल्यूकस निकेटर है इसकी पुत्री थी, इसकी पुत्री का नाम था कार्नेलिया। इस कार्नेलिया का जो विवाह है, कार्नेलिया का विवाह किसके साथ हो गया, तो चंद्रगुप्त मौर्य के साथ हो गया, ठीक है। ये आपको ध्यान रखना है। देखते हैं आप लोगों ने क्या आंसर किया है। भद्रबाहु, वेरी गुड, बिल्कुल सही आंसर आया है। किसने दी थी? भद्रबाहु ने दी थी। उसके बाद आपको ध्यान रखना है कि जो चंद्रगुप्त मौर्य हैं, ठीक है, इनके टाइम पर एक आपका दूत आया था मेगस्थनीज। मेगस्थनीज इन्हीं के दरबार से संबंधित था। ये कौन था? तो लिखना सेल्यूकस निकेटर, सेल्यूकस निकेटर का दूत था, ठीक है। यानी कि इनके जो ससुर बन गए थे बाद में, जिनको इन्होंने हराया, और फिर इन्होंने अपनी पुत्री कार्नेलिया की शादी चंद्रगुप्त मौर्य से कर दी थी। उसी उसी सेल्यूकस निकेटर का दूत था मेगस्थनीज, और इसकी एक बुक है जिसका नाम है इंडिका, ठीक है, इंडिका। इस इंडिका में इसने पाटलिपुत्र का बहुत अच्छे से वर्णन किया है। ये क्वेश्चन कई बार पूछा जाता है, ठीक है मैम, ये तो टेक्स्ट बुक में है, तो क्वेश्चन है बेटा, तो कहीं भी मिलेगा, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है ये, ठीक है। और भाई अगर आपको क्लास अच्छी लग रही है तो प्लीज सेशन को एक बार लाइक कर दीजिए। आपके लाइक से हमें पता चलता है कि आप जो हैं हमें कितना पसंद कर रहे हैं। तो जल्दी से इसी बात पे सारे बच्चे लाइक कर देंगे सेशन को। हाँ, 5000 एलिफेंट्स दिए थे, चलो दहेज की बात है, चलो आगे चलते हैं। तो ये आपको यहाँ पे मैंने ये सब बताया। उसके बाद में आपको ध्यान रखना है कि जैन धर्म, ये अब देखो थोड़ा सा मैं ये बता देती हूँ कि जैसे आपके चंद्रगुप्त मौर्य हैं, चंद्रगुप्त मौर्य के बाद सेकंड कौन था? तो सेकंड था बिंदुसार। कौन था? बिंदुसार। बिंदुसार जो है ये कौन से संप्रदाय से था? ये आजीवक संप्रदाय से था, आजीवक संप्रदाय। और आजीवक संप्रदाय का संस्थापक कौन था? ये क्वेश्चन पूछा जाता है। तो लिख देना कि मक्खली, मक्खली पुत्र गोसाल, मक्खली पुत्र गोसाल, ये आपके आजीवक संप्रदाय के संस्थापक थे। और फिर तीसरा कौन आया? थर्ड नंबर पर भाई अशोक आया। अशोक क्यों फेमस हुआ? अपने शिलालेखों के लिए, शिलालेखों के लिए प्रसिद्ध था, शिलालेखों के लिए प्रसिद्ध था। ठीक है, इसने आपके शिलालेखों के लिए इसको बहुत ज्यादा जाना जाता है। अशोक जो है ये आपका बौद्ध धर्म से संबंधित था, बौद्ध धर्म से संबंधित था। फिर आपका अंतिम शासक क्वेश्चन में दिया हुआ ही है कि बृहद्रथ था, जिसकी हत्या पुष्यमित्र शुंग ने करके शुंग वंश की स्थापना की थी। ठीक है, ये क्लास आपकी काम आएगी बिल्कुल, जो भी प्रीवियस आपके प्रैक्टिस सेट्स हैं वहां से ही ये क्वेश्चंस उठाए गए हैं। ये क्लास आपको जीएस मैम ये अग्निवीर जीडी में काम आएगा, बिल्कुल आ सकता है अविनाश, ठीक है, आ सकता है, इतना मत रो, ठीक है, मुझे कमेंट पढ़ने दो तभी आंसर दे पाती हूँ। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, निम्नलिखित में से किसने सत्रह सौ चौरासी में एशियाटिक सोसाइटी ऑफ बंगाल की स्थापना की? बताइए चलिए, एशियाटिक सोसाइटी ऑफ बंगाल किसने बनाया था? ठीक है, चलिए बताइए जल्दी से। और भाई सेशन को लाइक एंड शेयर करते रहिएगा और जल्दी जल्दी आंसर्स भी करते रहिए। आंसर आ रहा है कि मैम इस क्वेश्चन का आंसर सी होगा, कुछ बच्चे कह रहे हैं बी होगा, तो जो बच्चे बी कह रहे हैं सर विलियम जॉन्स, बिल्कुल इन्होंने आपके एशियाटिक सोसाइटी ऑफ बंगाल की स्थापना सत्रह सौ चौरासी में की थी। विलियम जॉन्स ने अभिज्ञान शकुंतलम, ध्यान से सुनना, अभिज्ञान शकुंतलम, ठीक है, अभिज्ञान शकुंतलम का का आपका आ, अंग्रेजी में अनुवाद किया, का अंग्रेजी में अनुवाद। मैम कौन सी भाषा में था अभिज्ञान शकुंतलम? तो ये आपका संस्कृत में लिखा गया था, संस्कृत में लिखा गया। तो मैम ये भी बता दो कि किसने लिखा है, तो महान कवि कालिदास। किसने लिखा है? महान कवि कालिदास जी ने आपका अभिज्ञान शकुंतलम, ठीक है, कालिदास, जो अभिज्ञान शकुंतलम है ये महान कवि कालिदास जी ने लिखा है। और इसको इंग्लिश में जो ट्रांसलेट करने का काम किया वो विलियम जॉन्स ने किया था, ध्यान रखिएगा। फिर आपसे अगर पूछा जाए कि कब किया गया था, तो 1789 में अनुवाद किया गया था, 1789 में अनुवाद किया गया था। ये जो आपकी एशियाटिक सोसाइटी बनाई गई थी, ये बनाई ही इसलिए गई थी कि भारत के जो ग्रंथ हैं जो कि संस्कृत भाषा में लिखे गए हैं उनका हिंदी में ट्रांसलेट, सॉरी इंग्लिश में अनुवाद करना, ताकि ये लोग हमारी संस्कृति को, हमारी चीज़ों को बहुत अच्छे से समझ पाएं, यही इनका उद्देश्य था। तो आपको ध्यान रखना है। उसके बाद अगर हम बात करते हैं तो थोड़ा सा प्लेन स्लाइड ले लेती हूँ। जैसे एक ऑप्शन है राजा राम मोहन राय, तो राजा राम मोहन राय की अगर हम बात करते हैं, इन्होंने अठारह सौ में क्या बनाया था? ब्रह्म समाज। ठीक है, 1828 ब्रह्म समाज बनाया। 1825 में वेदांत कॉलेज, वेदांत कॉलेज की स्थापना इन्होंने ही की थी। उसके बाद अगर हम बात करते हैं तो 1815 में इन्होंने आत्मीय सभा, आत्मीय सभा की भी स्थापना की थी। राजा की उपाधि, ये क्वेश्चन आता है, इनको किसने दी थी? तो अकबर द्वितीय ने इनको राजा की उपाधि दी थी। इनको क्या कहा जाता है? आधुनिक भारत का पिता। क्या कहा जाता है? आधुनिक भारत का पिता इनको कहा जाता है। ठीक है, आधुनिक भारत का पिता, फादर ऑफ मॉडर्न इंडिया आपके राजा राम मोहन राय को ही कहा जाता है। ठीक है, तो राजा राम मोहन राय ने 1828 ब्रह्म समाज, 1815 आत्मीय सभा, 1825 वेदांत कॉलेज, राजा राम मोहन राय के प्रयासों से, इन्हीं के प्रयासों से क्या किया गया था? इन्हीं के प्रयासों से सती प्रथा का अंत, सती प्रथा का अंत हुआ। कब हुआ था? 1829 में। आपको बताना है कि किस गवर्नर जनरल के टाइम पर हुआ था, ये आप मुझे बताएंगे। ठीक है, ये आपको ध्यान रखना है। मैम आप करवा रहे इतना लेवल ही आएगा और मैम हाई, देखो आज आपकी फर्स्ट क्लास है तो हम थोड़ा धीरे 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 लेवल को बढ़ाएंगे, और ऐसा नहीं है कि ऐसे क्वेश्चन नहीं पूछे जाते हैं, ये प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस हैं, इस तरह के क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। आपको PDF मिल जाएगी, इसकी आपको टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। आप मुझे बताइए कि किस विलियम बैंटिक आंसर सबसे पहले योगेश ने किया है, तो बिल्कुल सही है, विलियम बैंटिक के टाइम पर विलियम बैंटिक ने ही आपके राजा राम मोहन राय के प्रयासों से सती प्रथा का अंत किया था, सती सिस्टम को खत्म किया था। फिर आपको एक ऑप्शन और दिख रहा होगा इसमें, द्वारकानाथ टैगोर। क्या है फर्स्ट ऑप्शन? द्वारकानाथ टैगोर। इन्होंने क्या बनाया था? इन्होंने बनाई थी लैंड होल्डर्स सोसाइटी। ये क्वेश्चन भी पूछा जाता है, land holders society, land holders society ये इन्होंने बनाई थी 1838 में, जो कि द्वारकानाथ टैगोर के द्वारा जिसकी स्थापना की गई थी, लैंड होल्डर्स सोसाइटी 1838, द्वारकानाथ टैगोर। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा शिखर झारखंड का सबसे ऊंचा शिखर है? बताइए। ठीक है, जल्दी से बताइए। ठीक है, चलो बताओ जल्दी से। ओके, मैं PDF का बता रही हूँ अभी आपको कि कहाँ मिलेगी आपको। डी आंसर आ रहा है पारसनाथ, बिल्कुल सही है पारसनाथ। अगर हम बात करते हैं पारसनाथ के बारे में तो आप ये भी ध्यान रखना, क्वेश्चन ऐसे भी आ सकता है, छोटा नागपुर के, छोटा नागपुर के पठार की, पठार की सबसे ऊंची चोटी, छोटे नागपुर पठार के पठार की सबसे ऊंची चोटी, ठीक है, ये आपको ध्यान रखना है। अब आपको मुझे कुछ ऑप्शंस मैं बता रही हूँ, जैसे आपको बताना है नंदा देवी किसकी चोटी है, आपको बताना है कंचनजंगा किसकी चोटी है, आपको बताना है धूपगढ़ किसकी चोटी है। धूपगढ़ हो गया, कंचनजंगा हो गया, नंदागढ़, हाँ आपको बताना है गुरु शिखर, गुरु शिखर किस राज्य की सबसे ऊंची चोटी है, ये आपको तो उत्तरा नंदा देवी उत्तराखंड, कंचनजंगा भाई कहाँ आएगा, कंचनजंगा कहाँ पर आएगा, तो कंचनजंगा मैम सिक्किम में आएगा। कहाँ पर आएगा, सिक्किम में आएगा, ठीक है। धूपगढ़ बताओ जल्दी से, गुरु शिखर राजस्थान की है, ये आप ही को बताना है। धूपगढ़, धूपगढ़ कौन से राज्य की सबसे ऊंची चोटी है, धूपगढ़ कौन से राज्य की सबसे ऊंची चोटी है। फिर आपको बताना है गिरनार, तो गिरनार कहाँ का है, गिरनार मैम गुजरात का है। जो जो मुझे याद आता जा रहा है वो मैं लिखती जा रही हूँ। बताइए धूपगढ़, धूपगढ़ मध्य प्रदेश, वेरी गुड, कहाँ की है, मध्य प्रदेश की, आपके मध्य प्रदेश राज्य की। आपको बताना है यूपी की सबसे ऊंची चोटी, यूपी के चोटी कौन सी है, यूपी की ऊंची चोटी कौन सी है, जल्दी से बताइए, ठीक है। और आपको बताना है फिर, हाँ यूपी के बाद दोदा बेट्टा, ये मैं बता देती हूँ, दोदा बेट्टा ये कहाँ की है, ये आपके तमिलनाडु की है। आपको बताना है यूपी की, जल्दी से, यूपी की कौन सी है, यूपी की कौन सी है, तो आंसर आना शुरू हो गया है अमसोत। कौन सी है, अमसोत, वेरी गुड। यूपी की क्या है, अमसोत है, बिल्कुल सही आंसर आप लोगों ने दिए हैं। देख लीजिए, नंदा देवी उत्तराखंड, कंचनजंगा सिक्किम, धूपगढ़ मध्य प्रदेश, गुरु शिखर आपकी राजस्थान की है। और एक और बता दो, चलो एक और बता दो, जैसे शिलोंग पीक, ये भी पूछा जा सकता है, शिलोंग पीक ये कहाँ की है, तो आप लिख देना मेघालय की है। शिलोंग पीक मेघालय की है, गिरनार गुजरात की है, अमसोत यूपी की है, दोदाबेट्टा तमिलनाडु की है, ठीक है, ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है। एक और बताओगे, चलो देखती हूँ तुम बताओगे या नहीं, मुझे याद आ गई है देमाली, देमाली कौन से राज्य की सबसे ऊंची चोटी है, देमाली, चलो ये बताओ, देमाली कौन से राज्य की सबसे ऊंची चोटी है, देमाली, बताओ जल्दी से, ठीक है, देमाली बताओ, Demali, Demali Orissa, very good, Indian music brand, बिल्कुल सही है, कहाँ की है, उड़ीसा की है। तो इस तरीके से रिवीजन हो गया। नेक्स्ट देख लेते हैं आपका क्वेश्चन, भारत के योजना आयोग को डैश में नीति आयोग द्वारा प्रतिस्थापित किया गया है। चलो बताओ जल्दी से, कब आपका नीति आयोग बना, ये क्वेश्चन आपसे पूछा गया है, डिस्कस करेंगे, आंसर कीजिए। उड़ीसा उसका आंसर था, देमाली उड़ीसा की है, केरला की नहीं है। अश, अश्वीर, ठीक है। 2015 Indian music brand Salauddin, okay Ramakrishna. जो बच्चे कह रहे हैं 2015 मैं उनसे सहमत हूं। ध्यान से सुनिएगा, क्या है आपका नीति आयोग। सबसे पहले तो क्वेश्चन बनता है कि नीति की फुल फॉर्म क्या है, तो क्या लिखोगे, नेशनल institution, institution of, of transforming India, transforming India, transforming India, national institution transforming India, national sorry of नहीं फोर, एक minute, national institution for transforming India, ये इसकी फुल फॉर्म है। फिर आप एक मिनट रुक जाना, चलो दोबारा बताती हूं मैं, दोबारा बता देती हूं। देखो इस क्वेश्चन का जो आंसर होगा वो आपका डी होगा, ठीक है। इसमें आपकी पूछी जाएगी, यहाँ लिखा हुआ है नीति, नीति की फुल फॉर्म लिख दीजिएगा, national institute, national institute, institute for transforming India, for transforming India, transforming India, ठीक है, ये आपको ध्यान रखना है। अगर हम बात करते हैं इसकी स्थापना की, तो स्थापना हुई है 1 जनवरी 2015 को, और इसका जो हेडक्वार्टर है वो आपका न्यू दिल्ली या कह सकते हैं नई दिल्ली में है, ठीक है। नीति आयोग जो है ये योजना आयोग, योजना आयोग, ठीक है, इसकी जगह पर बनाया गया है। तो आपको इतना तो पता ही होना चाहिए कि योजना आयोग की स्थापना कब हुई है। इसकी स्थापना 15 मार्च 1950 को हुई है, ये आपको बताया। अब आपको ये भी पूछा जा सकता है कि जो प्लानिंग कमीशन था, जो योजना आपका, ध्यान से सुनिएगा, जो योजना आयोग है या जो प्लानिंग कमीशन है, इसको रद्द कब किया गया था? रद्द, तो ध्यान रखना 17 अगस्त 2014 को इसको रद्द कर दिया गया, कैंसिल कर दिया गया, और इसकी जगह पर फिर क्या बना था आपका नीति आयोग 15 मार्च 1950 को बना था। फिर आपसे क्वेश्चन पूछा जाएगा कि जो नीति आयोग है, नीति आयोग, इसके अध्यक्ष कौन होते हैं? अध्यक्ष, तो आपको ध्यान रखना है कि प्रधानमंत्री, जो भी आपके देश के प्रधानमंत्री होंगे वही इस नीति आयोग के अध्यक्ष होंगे। बिल्कुल सही आंसर बोल रहे हैं बच्चे, पीएम। और इस टाइम पे प्रधानमंत्री कौन है? नरेंद्र मोदी। फिर इस नीति आयोग से क्वेश्चन आपका पूछा जाएगा कि इसके उपाध्यक्ष कौन थे। एक तो क्वेश्चन आएगा कि भाई फर्स्ट कौन थे और दूसरा आएगा कि वर्तमान में यानी कि प्रेजेंट में कौन है। तो फर्स्ट कौन थे? अरविंद पनगड़िया। कौन थे? अरविंद पनगड़िया, अरविंद पनगड़िया, ठीक है, अरविंद पनगड़िया, ये आपके फर्स्ट थे। वर्तमान में कौन है? तो मैम सुमन बेरी हैं। वर्तमान में कौन है? सुमन बेरी। फिर आपसे क्वेश्चन पूछा जाएगा कि सीईओ कौन है। सीईओ की फुल फॉर्म होती है chief executive officer, चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर, मुख्य कार्यकारी, मुख्य कार्यकारी अध्यक्ष, मुख्य कार्यकारी अध्यक्ष। ठीक है, अब आपको ध्यान रखना है कि इसमें भी पूछा जाएगा कि फर्स्ट कौन है और पूछा जाएगा कि वर्तमान में कौन है। तो फर्स्ट थे भाई आपके यहाँ पर आ, क्या कहते हैं, सिंधु श्री खुल्लर। कौन थे? सिंधु श्री खुल्लर। ठीक है, और फिर वर्तमान की अगर हम बात करें तो V V R Subrahmanyam, V V R Subrahmanyam ये आपके यहाँ पर इसके वर्तमान में सीईओ हैं। ठीक है, V V R Subrahmanyam, B V R Subrahmanyam. ठीक है, ध्यान रखिएगा, सब आपने पहले ही आंसर कर रखा है, बहुत अच्छी बात है, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। नेक्स्ट देखो, निम्नलिखित में से किस अधिकार को 44वें संविधान संशोधन अधिनियम द्वारा मूल अधिकारों की सूची से हटाया गया है? अच्छा क्वेश्चन है, कुछ बच्चों के लिए ये बहुत इजी क्वेश्चन है और कुछ के लिए शायद ये नया क्वेश्चन हो सकता है। तो जल्दी से बताइए, आंसर बी आ रहा है, कुछ बच्चे आंसर डी कर रहे हैं। इसका मतलब मैं सही पकड़ पाई थी, कुछ बच्चों के लिए तो ये इजी है लेकिन कुछ बच्चों के लिए ये नया है। आंसर बेटा जी होगा डी, संपत्ति का अधिकार। यहाँ जगह नहीं है तो मैं पूरा एक प्लेन स्लाइड पे अच्छे से चीजों को समझा देती हूँ। देखो, अगर मैं बात करती हूँ तो ये जो क्वेश्चन है ये लिया गया है मूल अधिकारों से। कहाँ से लिया गया है? मूल अधिकारों से, जिनको आप कहते हैं फंडामेंटल राइट्स। क्या कहते हैं? फंडामेंटल राइट्स कहते हैं। ये आपके संविधान के पार्ट थ्री या आप कह सकते हैं कि भाग तीन में है और आर्टिकल आर्टिकल या अनुच्छेद 12 से 35 तक इनके बारे में प्रावधान है। मूल अधिकार कहाँ से इंस्पायर्ड हैं, मतलब किस देश के संविधान से हमने लिए हैं, कहाँ से प्रेरित हैं? तो ma'am USA, United States of America से हमने इनको लिया है। यूएसए थोड़ा बड़ा लिख देती हूँ, ज्यादा ही छोटा हो गया, यूएसए। ठीक है, यहां से लिया है। बच्चे कह रहे हैं बिल्कुल सही आंसर आ रहा है। मूल अधिकारों की अगर हम संख्या की बात करते हैं, संख्या संख्या एक तो पूछी जाएगी कि मूल संविधान यानी कि ओरिजिनल कॉन्स्टिट्यूशन, क्या बोलेंगे? ओरिजिनल कॉन्स्टिट्यूशन। ठीक है, मूल संविधान ओरिजिनल कॉन्स्टिट्यूशन में अगर बात करोगे तो आंसर करना कि थी सात, लेकिन अगर अब पूछा जाए कि वर्तमान में कितनी है तो आंसर कर देना छह।
वर्तमान में कितनी है? तो मैम आंसर करना है छह। क्यों हो गई छह? तो आपको ध्यान रखना, एक आर्टिकल था 31 और एक आर्टिकल था 19 के 1 का एफ, इन दोनों में था संपत्ति का अधिकार। क्या था? संपत्ति का अधिकार, जिसको आप कहते हैं राइट टू प्रॉपर्टी, ठीक है, राइट टू प्रॉपर्टी। और आपका ये जो संपत्ति का अधिकार है इसको इसको समाप्त कर दिया या इसको हटाया गया, इसको यहां से हटाया गया। आप ध्यान रखिएगा कि संविधान में जब भी कुछ हटाया जाता है या संविधान में कुछ भी जोड़ा जाता है तो दोनों ही सिचुएशन में, दोनों ही कंडीशंस में आपको यहां पर संशोधन करना पड़ता है। तो आपका संविधान संशोधन हुआ, चवालीसवां संविधान संशोधन, चवालीसवां संविधान संशोधन अधिनियम 1978, संशोधन अधिनियम 1978, 44 कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट 1978, 44 कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट 1978 के द्वारा इसको हटा दिया गया। और जब आप देख रहे हैं कि पहले सात थे, सात में एक संपत्ति का अधिकार भी था, तो सात में से आप वन माइनस करोगे तो कितना हो जाएगा? सिक्स हो जाएगा। तो ये आपको ध्यान रखना है। तो इसको हटाया, इसलिए वर्तमान में कितने हैं? छह। कौन सा अधिकार हटा? संपत्ति का। अब वर्तमान में ये जो संपत्ति का अधिकार है ये आपका एक वैधानिक अधिकार है। कैसा अधिकार है? वैधानिक, यानी कि लीगल राइट है। और आज के टाइम पर ये आपके कॉन्स्टिट्यूशन के आर्टिकल 300 के ए में है। ये भी ध्यान रखना बेटा कि कैपिटल ए आपको लिखना है, स्मॉल ए आपको नहीं लिखना है। स्मॉल ए लिखते ही ये गलत हो जाएगा क्योंकि इसको एड ऑन किया गया है, जोड़ा गया है, और कोई भी आपका आर्टिकल जोड़ा जाएगा तो वो कैपिटल वर्ड से डिनोट होता है। अब हम बात करते हैं स्वतंत्रता का अधिकार। देखो, सबसे पहला अधिकार है समानता का अधिकार, जो है आपका आर्टिकल 14 से लेकर 18 तक। दूसरा आपका मूल अधिकार है स्वतंत्रता का अधिकार, राइट टू फ्रीडम, आर्टिकल 19 से 22 तक, ठीक है। उसके बाद आपका 14 से 18, फिर एक है आपका, मैं यहाँ पे लिख देती हूँ, शोषण के विरुद्ध अधिकार, शोषण के विरुद्ध अधिकार, जिसको हम कहेंगे राइट अगेंस्ट एक्सप्लॉयटेशन, ये है आपका आर्टिकल 23 और 24 में। फिर आपका लिखा गया है धार्मिक स्वतंत्रता का अधिकार, आर्टिकल 25 से 28, ठीक है। फिर आपके दो अधिकार और हैं, एक है आपका सांस्कृतिक एवं शैक्षणिक अधिकार, सांस्कृतिक एवं शैक्षणिक अधिकार, cultural and educational right, article 29 और 30।
आर्टिकल 29 और 30। और लास्ट है आपका आर्टिकल 32, संवैधानिक उपचारों का अधिकार, यानी कि right to constitutional remedies, right to constitutional remedies. ठीक है, तो ये आपका इस क्वेश्चन का आंसर था। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक मिनट, भारत ने पहली बार ओलंपिक खेलों में कब भाग लिया? आज की क्लास का लास्ट क्वेश्चन होगा, बाकी क्वेश्चन अगली क्लास में करेंगे। बताओ, भारत ने पहली बार ओलंपिक खेलों में कब भाग लिया था? जल्दी से बताइए। ये क्लास आपकी डेली इसी टाइम पर होगी, ठीक है, डेली इसी टाइम पर होगी। 90-20, वेरी गुड। कब लिया था? 1920 में भारत ने लिया था। कहां पर हुआ था? एटवर्प ओलंपिक थे ये, एटवर्प ओलंपिक, ठीक है, एटवर्प ओलंपिक थे। इसमें पांच एथलीट गए थे। कितने एथलीट्स गए थे? फाइव एथलीट्स आपके भारत की तरफ से इसमें गए थे। और ये एटवर्प कहां पर स्थित है? तो ये आपका बेल्जियम में है। कहां पर है? बेल्जियम में एटवर्प स्थित है, ठीक है। तो ये आपको ध्यान रखना है, 1920 में हुए थे और ये पांच एथलीट इसमें गए थे और एटवर्प ओलंपिक के नाम से इसको जाना जाता है। थोड़ा सा और सुन लो, थोड़ा सा और सुन लो। अगर मैं तुमसे पूछूं कि भारत का, भारत का पहला, पहला ओलंपिक, ओलंपिक, ओलंपिक जो भारत का पहला ओलंपिक, ओलंप, पहला भार, भारत का पहला ओलंपिक मेडल जो है वो आपका कौन सा? जैसे ब्रोंज की अगर हम बात करते हैं, ब्रोंज, ब्रोंज को कहते हैं कांस्य। तो ये कौन लेकर आया था? तो ध्यान रखना कि उन्नीस सौ बावन में हेलसिंकी, हेलसिंकी, हेलसिंकी क्या है? फिनलैंड की राजधानी। तो ये हेलसिंकी में हुए थे जो कि फिनलैंड की राजधानी है। तो उन्नीस सौ बावन में हेलसिंकी फिनलैंड की राजधानी, और ये कौन लेकर आया था? केडी, केडी जाधव नाम था, केडी जाधव ये लेकर आया था। और ध्यान रखिएगा कौन सा था? कांस्य पदक था, ये ध्यान रखना है। किसमें लेकर आया था? तो ये भी ध्यान रखना कि कुश्ती में लेकर आया था। अभी बस छोड़ रही हूं। उसके बाद आपको ध्यान रखना है कि जैसे हमने ब्रॉन्ज देखा तो हमें पता होना चाहिए, एक मिनट, हमें पता होना चाहिए कि सिल्वर, सिल्वर किस में आया था? सिल्वर, सिल्वर मेडल कब आया था? तो ये आपका दो हज़ार चार में। कहां पर हुए थे ओलंपिक? एथेंस में, ठीक है। अब क्वेश्चन है कि कौन लेकर आया था? तो राज्यवर्धन सिंह राठौर, राज्यवर्धन सिंह राठौर। और ये भी आपको ध्यान रखना है कि ये राज्यवर्धन सिंह राठौर जो थे किसमें? तो शूटिंग में लेकर आए थे, शूटिंग में। फिर आपका गोल्ड की बात कर लेते हैं। गोल्ड कब आया? दो हज़ार आठ में। कौन लेकर आया? अभिनव बिंद्रा। कौन लेकर आया? अभिनव बिंद्रा।
ये किस में लेकर आए थे? तो ये भी लाए थे शूटिंग में। आपको बताना है कमेंट बॉक्स में कि ये 2008 में जो हुए थे ये आपके कहाँ पर हुए थे, कहाँ पर हुए थे ये आपको कमेंट बॉक्स में मुझे बताना है। बीजिंग में, वेरी गुड, बीजिंग में हुए थे। ठीक है, आज के लिए इतना ही करते हैं। आपको ये ज़रूर बताना है कि क्लास आपको कैसी लगी और मैं आपके लिए और क्या-क्या इस क्लास के थ्रू आपकी हेल्प कर सकती हूँ। बेटा आपका एक कमेंट हमारे लिए बहुत बड़ा मोटिवेशन होता है, तो प्लीज़ कमेंट ज़रूर कीजिएगा। आज के लिए इतना ही, थैंक यू सो मच। उम्मीद करती हूँ क्लास आपको अच्छी लगी होगी। Bye bye, take care.